नमस्कार, मैं अमित रमेश मखरियाज वापस आपका स्वागत करता हूं। पिछले 12 सालों से चावड़ी के माध्यम से हम अलग-अलग Business को ट्रेनिंग एंड कंसल्टिंग प्रोवाइड करने का काम कर रहे हैं। भाई इस, अ, अ, 10-12 सालों में agriculture business, SME business, industrial business, small scale business, uh, home based business और इसके साथ ही, अम, सर्विस बेस्ड Business में हमने बहुत सारे अलग-अलग एंटरप्रेन्योर्स को गाइड किया है, कंसल्ट किया है या ट्रेनिंग देने का काम किया है। तो आज जब मैं, आ, इस 2022 में जब बात कर रहा हूं तो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि आज दौर में यदि किसी को Business स्टार्ट करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या बात होती है भाई, परफेक्ट Business आइडिया कि किस Business को हम सिलेक्ट करें, किस Business को हम आगे बढ़ाएं, किस Business को आगे फ्यूचर हो सकता है, किस Business की मार्केट में डिमांड है। और इसी हिसाब से आज मैं एक अलग Business आइडिया जो स्पेशली मैं ऐसा कहता हूं कि अर्बन एरियाज में तो चल सकता है पर रूरल एरियाज में भी इस Business की डिमांड होगी, वो Business है instant puran poli, so converted with jaggery powder business. तो आप कहेंगे यार ये क्या माजरा है, यार इंस्टेंट पूरन पोली भी बोल दिया और फिर jaggery powder भी बोल दिया, तो ये अलग-अलग क्या है? तो यदि ये कंसेप्ट पूरा समझना है तो आपको लास्ट तक ये वीडियो देखना पड़ेगा। भाई jaggery powder business, चलो इजी करते, थोड़ा सा पहले आसान करते। jaggery powder business वाई, अब ये स्कोप डिमांड फ्यूचर क्या है? मुझे लगता है क्योंकि इसकी डिमांड इसलिए बढ़ रही है क्योंकि इंडिया में <clears throat> jaggery वाला टी या फिर गुड़ की चाय, ये कंसेप्ट बहुत बहुत बढ़ रहा है। बहुत दिनों से मुझे sugarcane फार्मर्स के जो बेल्ट है, जैसे महाराष्ट्र में सांगली, सातारा, कोल्हापुर वाला बेल्ट है या अहमदनगर भी है, तो बहुत सारे लोग मुझे ये डिमांड करते थे, यार सर आप इतने अलग-अलग सब्जेक्ट पे गाइड करते हैं, लोगों को कंसल्ट करते हैं, आ, आप खुद प्रोजेक्ट बनवा के देते हैं, sugarcane का क्या कर रहे हो, sugarcane के बारे में आप क्यों नहीं बोल रहे? तो भाई बहुत दिनों से ये तो मुझे पता था यार इसका jaggery powder बन सकता है, पर I am not that much confident कि यार इसका मार्केट हो सकता है। अब जब ये पिछले 2-3 सालों से ये जो गुड़ की चाय का ट्रेंड मार्केट में बढ़ता जा रहा है, तो शायद अब मुझे लगने लगा कि ऐसा नहीं कि यही हमारा एक अच्छा मार्केट होगा। हाँ हाँ, देयर इज स्कोप कि भाई जो गुड़, आ, की चाय वाले लोग हैं उनको भी हम ये jaggery powder सेल कर सकते हैं। इसके साथ ही जो रेगुलर कस्टमर है, जिनको जो हेल्थ कॉन्शियस बन गए आफ्टर कोविड, उनको भी हम डेफिनेटली ये jaggery powder सेल कर सकते हैं। तो इसीलिए इस Business में अब डेफिनेटली अच्छा स्कोप बढ़ रहा है। और इसके साथ ही यानी ये तो रिटेल और डोमेस्टिक मार्केट हो गया, इसके साथ मुझे लगता है कि एक्सपोर्ट में भी आप काम कर सकते हो। तो ये Business कौन कर सकता है? सबसे पहली बात, सबसे पहले एक तो जो किसान है जिसके पास sugarcane वाला बेल्ट है या sugarcane का farming वो कर रहा है, वो बंदा कर सकता है। दूसरा जो उस एरिया में बिलोंग करता है कि भाई रॉ मटेरियल हमारे पास है, मेरे पास sugarcane की खेती नहीं है या गन्ने की खेती नहीं है, पर मैं उस एरिया से बिलोंग करता हूं, वो भी बंदा कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो शहरों में रह रहा है, जो शहरों में रेसिडेंट के लिए है और उसके पास कोई farming का कनेक्शन नहीं है पर मार्केट उसके पास है, वो भी बंदा इस Business को डेफिनेटली कर सकता है। इसके साथ ही महिलाएँ भी छोटे स्तर पर, मिनी स्केल पर इस Business को डेफिनेटली कर सकते हो। आप कहेंगे सर ये कैसा कॉम्बिनेशन होगा, तो मैं हर बार मेरे अलग-अलग वीडियोस में एक बात डेफिनेटली बताता हूं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, यार कोई भी Business स्टार्ट करने के लिए दो क्राइटेरियाज होना बहुत जरूरी है। सबसे पहला एक, उसका रॉ मटेरियल आपके नियर बाय लोकेशन पे हो या फिर आपके खेत में ही बिलोंग करता हो या फिर आपके एरिया में हो, यानी आप रॉ मटेरियल एरिया से बिलोंग करते हो तो आपको वो Business करना अच्छा है या ठीक है। या फिर रॉ मटेरियल आपके पास नहीं है और आप मार्केट से बिलोंग करते हो, मार्केट आपके पास है, यानी शहरों में मार्केट है, मैं ऐसा यूजुअल तौर पे कहता है, तो आप मार्केट से बिलोंग करते हो तो वहाँ पे आप ये Business को स्टार्ट कर सकते हो। तो एक कंडीशन एटलीस्ट मैच होना बहुत जरूरी है। तो ऐसा बोल सकते हैं कि जैसे किसानों के एंगल से हम बात करें कि यार आ, मैं एग्जांपल के तौर पे बताता हूं कि मैं अहमदनगर शहर में रहता हूं और मेरे यहाँ पे मेरे पास वाले नियर बाय एरिया में ओनियन होगी, तो मैं यूजुअली तौर पे प्लान करूँगा कि मैं ओनियन प्रोसेसिंग करूँ। मेरे पास के एरिया में sugarcane है तो मैं sugarcane प्लान करूँगा, मेरे पास के एरिया में पोमोग्रेनेट है तो पोमोग्रेनेट प्लान करूँगा, प्लान करूँगा। तो यूजुअल तौर पर जो एग्रीकल्चर बेस्ड Business होते हैं तो उसमें यही क्राइटेरिया सबसे पहला होता है कि मैं वैल्यू एडिशनल Business चॉइस करूँ। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि sugarcane में दोनों भी कंडीशन में Business हो सकता है। दिस इज नॉट नेसेसरी कि आप रॉ मटेरियल एरिया से ही बिलोंग करते हो, आप फिनिश गुड एरिया में जैसे सिटीज में हो, पूना हो, बॉम्बे हो, अहमदाबाद हो, दिल्ली हो, चेन्नई हो, हैदराबाद हो, कहीं भी हो, वहाँ भी आप इस Business को स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि मार्केट आपके नियर बाय है। तो इस Business को एक्चुअल तौर पर किया कैसे जाता है, कितने जगह के रिक्वायरमेंट है, क्या एक्चुअल इसकी रिक्वायरमेंट होगी। बॉस ये एक प्रकार का सबसे बढ़िया इस Business को इसलिए मैं मानता हूँ कि एक प्रकार का मेरे हिसाब से, पहले आपने शायद मेरा एक वीडियो देखा होगा वेजिटेबल डिहाइड्रेशन वाला मेरा एक वीडियो बहुत फेमस हुआ था और बहुत सारे लोगों ने इस Business को प्लान करने का भी प्लान किया है कि यार अब ये वर्कआउट करेंगे। तो वो वीडियो यदि आप देख लोगे तो वो वीडियो और ये jaggery प्रोडक्ट या jaggery powder वाला Business दोनों में कनेक्शन है। क्या है? कनेक्शन है। तो ये वीडियो देखते समय आपको वो वीडियो बाद में जाकर देखना ही देखना है, तब जाकर आपके फ्यूज थोड़े से जल जाएँगे। बात समझ में आ रही है? तो भाई यदि jaggery powder Business को करना है तो इस Business को बट ऑब्वियसली मैं मेरे हिसाब से डिहाइड्रेशन वाला Business कहता हूँ, क्योंकि सेम टेक्नोलॉजी जो वेजिटेबल डिहाइड्रेशन में यूज होती है वही टेक्नोलॉजी इस jaggery powder में यूज होती है, वही ड्रायर्स इस पूरे प्रोजेक्ट में यूज होता है। तो सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि इस Business को कि ऐसा है कि चलो भाई हम तो jaggery powder से स्टार्ट कर रहे हैं, पर यदि ऐसा हो कि यार मार्केट अप एंड डाउन हो गया, नहीं मुझे मार्केटिंग करना आ रहा, कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इसके साथ इस सेम मशीन में अलग-अलग प्रोडक्ट्स भी कर सकते हो। हाँ, this is very much important कि यार यदि ऐसा हो जाए कि sugarcane नहीं मिल रहा है, यदि ऐसा हो जाए मार्केट नहीं मिल रहा है, यदि ऐसा हो जाए मुझे मार्केटिंग करना नहीं आ रहा है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है सेम टेक्नोलॉजी में ऐसा नहीं कि सिर्फ इसमें jaggery powder ही निकलेगा, इसमें अलग-अलग टाइप की पाउडर्स निकल सकती है, वेजिटेबल्स की पाउडर भी निकल सकती है। This is very much benefit. ये मेरे हिसाब से पिछले 12 साल में जो मैंने देखा है चावड़ी से, तो यही एक सबसे इंपॉर्टेंट Business है जिसमें ये फॉर्मूला वर्कआउट हो सकता है कि यार कुछ भी निकालो, ठीक है, यानी कुछ भी यानी कुछ भी नहीं, पर एटलीस्ट हम अलग-अलग प्रोडक्ट्स इसमें प्रोडक्शन कर सकते हैं सेम सेटअप में, राइट। तो ये बात समझ में आ रही है। तो भाई एक 500 से 1000 स्क्वायर फीट का मिनिमम सेटअप लगवाकर 500 1000 स्क्वायर फीट की जगह चाहिए। बहुत लेडीज ने मुझे कंसल्टिंग के टाइम पूछा और जो मुझे जूम मीट पे मिलते हैं, जो बंदे मुझे ऑडियो कॉल पे मिलते हैं, जो मुझे पर्सनल मीट के लिए भी आते हैं, या हमारा एक उद्योग मंथन करके एक प्रोग्राम होते हैं वहाँ मिलने आते हैं, तो लोग यूजुअल तौर पर जो सिटीज में है, जैसे बॉम्बे में है, दिल्ली में है, गुड़गांव में है, तो वो बोलते हैं सर आ, आ, हमने यूट्यूब पे बहुत सारी अलग अलग वीडियोस देखी और उन्होंने कहा कि आप तो घर में बैठे Business कर सकते हो। भाई ये सबसे पहले क्लियर मैं बोल देता हूं कि घर में Business करने का फूड प्रोसेसिंग जिसमें बड़ी मशीनरीज होती है, वहां आपको परमिशन गवर्नमेंट से नहीं मिलेगा, क्योंकि आप फ्लैट में रहकर ये बड़ा Business या बड़े कैपेसिटी का Business आप नहीं कर सकते। तो घर में बैठे आप क्या कर सकते हो, जैसे टेलरिंग का काम हो गया या कोई प्रोडक्ट छोटे स्तर पर आप बना रहे हो, वो Business आप घर में कर सकते हो। इस Business को, jaggery powder Business को आप घर में फ्लैट में नहीं कर सकते, आपका ग्राउंड लेवल में जगह लेनी होगी या फिर कोई कमर्शियल स्पेस या इंडस्ट्रियल स्पेस आपको लेना होगा, वहां जाकर आप कर सकते हो। जो शॉप होता है, राइट, शॉप में भी आप Business कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो ये बहुत बड़ा डाउट हर टाइम लोग मुझे ऑडियो कॉल पे, जूम कॉल पे डेफिनेटली पूछते हैं, इसलिए मैंने ये डाउट सबसे पहले क्लियर कर दिया। अब दूसरी बात, सर इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा? भाई इन्वेस्टमेंट की बात करें तो it's all depend on your capacity, आप कितना कैपेसिटी प्लान करो उस पर डिपेंड करता है। मैं एक इंपॉर्टेंटली बात कहना चाहूंगा, इन्वेस्टमेंट और कैपेसिटी ये दोनों डिपेंड करता है आप सेल कितना कर सकते हो। मैंने बहुत सारे जूम पे या मेरे मंथन पे या जो बंदे मुझे मिलने आते हैं, जो कंसल्टेंसी हमारा पेड प्रोग्राम लेते हैं, उनको मैं हमेशा एक प्रश्न पूछता हूं कि भाई तू बेच कितना सकता है? तो वो बोलता है सर ये क्या सवाल हुआ, बेच कितना सकता है, मुझे तो बहुत बेचना है पर मैं पहले Business स्टार्ट करना चाहता हूं। तो मैंने यार गधे ऐसा नहीं होता भाई, तू कितना बेच सकता है उस हिसाब से हम मशीनरी का प्लान करेंगे, तू कितना सेल कर सकता है उस हिसाब से हम पूरे प्रोजेक्ट का प्लान करेंगे। ये वाला सर ये उल्टा क्यों बोल रहे हैं? सर ये उल्टा ही जरूरी है, बात समझिए आप मेरी, ये उल्टा ही जरूरी है क्योंकि सबसे पहले आप कितना बेच सकते हो उसका एक टारगेट प्लान करना होगा कि यार मैं कितना क्वांटम में सेल कर सकता हूं, उस हिसाब से प्लांट लगवाओ, ना कि ऐसा हो कि यार मैं मैं चलो एक काम कर दो सर, मेरे को एक टन का एक इन्वेस्टमेंट बता दो और मैं कर दूंगा। अरे यार आप उतना बेच नहीं पाओगे तो क्या करोगे? सो मार्केट में डिमांड बहुत है, मेरी बात सुनो, मार्केट में डिमांड बहुत है, आपको बेचना आना चाहिए, आप, आप सेल करना, आपको सेल करना आना चाहिए। So this is more important. मैंने हमारे पूरे अलग अलग ट्रेनिंग सेशंस में या मैंने अलग से एक food product online marketing program भी बनाया है और पर्सनली जब हम कंसल्ट भी करते हैं तो मैं एक बात पे ज्यादा गौर करता हूं, मार्केटिंग, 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 उसके साथ branding, advertisement, promotion, image building program of yours. तो ऐसा है भाई कि Business करना है तो दिस इज नॉट लाइक कि आप सिर्फ मशीनरी का सेटअप लगवा लो और छह महीने बैठ जाओ, ऐसे आराम करते रहो। किसी भले आदमी ने कहा है कि छह महीने तो वेटिंग पीरियड है, उतने में तो Business सेट हो जाता है। अबे Business ऐसे ही सेट नहीं होता, हमें करना पड़ता है, हमें खुद मार्केट में घूमना पड़ता है, ग्राउंड पे आना पड़ता है। सिर्फ वीडियो आप ऑनलाइन देख सकते हो, मार्केट आप हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन नहीं कर सकते, राइट। आपको फील्ड पे उतरना होगा और यदि इसका एक्सपीरियंस नहीं है तो ये बात सीखनी होगी। इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि आपको सीखने में कोई यानी क्या होता है ना कि उसमें क्या हड़बड़ाहट की यार मैं कैसे सीखूं या क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि जैसे हमने एक अच्छी जॉब पाने के लिए बहुत सारा एजुकेशन लिया है, वैसे Business करने के लिए एजुकेशन लेना बहुत जरूरी है और इसी हिसाब से हमने अलग-अलग training and consulting session Chawadi में डेवलप किया है। तो इस Business के बारे में पूरा जब आपको डिटेल जानकारी चाहिए होगा तो आप हमारी पेड सर्विसेज ले सकते हैं। I underline the word paid services, not a free services. तो पेड सर्विसेज है हमारी अलग-अलग और हम प्योरली इस सेक्टर में कम से कम 12 साल से काम कर रहे हैं। बहुत सारे Business को हमने कंसल्ट और गाइड किया है। फीस के माध्यम से हमारी एक स्टैंडर्ड फीस है क्योंकि हमारा पूरा एक सेटअप है। तो जो इंफॉर्मेशन परस्यू करने के लिए आप यहां वहां भटके रहेंगे, घूमते रहेंगे और प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा, वो सब क्लब करके अलग-अलग डिफरेंट सोर्सेज से कलेक्टिव करके हमने हमारा एक consulting and training session develop किया है। तो बात समझ में आ रही है, इसीलिए हमने एक उसका फीस मॉडल बनाया। आप हमारे जो ट्रेनिंग एंड कंसल्टिंग डिवीजन का नंबर मैंने साथ में रखा या फिर आप वेबसाइट का भी लिंक मैंने देख रखा है, ऊपर या नीचे आपको लिंक दिख रहा होगा, तो वहां पे जाकर आप हम अलग-अलग किस Business को आइडियाज को कंसल्ट करते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, कौन, हमारे पास कौन-कौन से सेशंस अवेलेबल है, इसकी जानकारी आप पा सकते हो। कम टू द पॉइंट कि jaggery powder में इन्वेस्टमेंट तो मैंने बताया, पर अप्रोक्सीमेटली पकड़ के चलते हैं छोटा से छोटा प्रोजेक्ट 2 से 3 लाख तक का इन्वेस्टमेंट का, मशीनरी इन्वेस्टमेंट का हो सकता है, पर इसमें पैकेजिंग, ब्रांडिंग, एडवर्टाइजमेंट का कॉस्ट अलग से लगेगा। हमने चावड़ी में अब वो भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया। हमारे पास बोभाटा नाम से एक स्पेशली Social Media एजेंसी है, एट के स्टूडियो नाम से, जो वीडियो डेवलपमेंट कर, करवा के देते हैं, क्योंकि अलग-अलग ब्रांडिंग इमेजेस आपकी हो, अलग-अलग वीडियोस आपके हो, तो ब्रांडिंग या इमेज बिल्डिंग प्रोग्राम बहुत अच्छा हो सकता है। तो this is one stop solution. इसके साथ लाइसेंस, डॉक्यूमेंट्स, रजिस्ट्रेशन का भी फैसिलिटी हमारे यहाँ पेड माध्यम में उपलब्ध है और रीजनेबल कॉस्ट में। सो इसमें ये जैसे बन गया है कि भाई डोमिनोज में आप जा रहे हो तो आप, अ, पिज्जा ले रहे हो तो साथ में आपको कोल्ड ड्रिंक भी मिल जाता है, वैसे ही हमने सेटअप करके रखा है कि पूरी सारी फैसिलिटीज हमने वन स्टॉप सॉल्यूशन पे आपको प्रोवाइड करवा के दी है। So this is a compulsory, no compulsory, आप पे, आप पे कोई कंपल्शन नहीं है। मेरा यह मानना है कि यार नॉलेज बांटा जाए, jaggery powder का Business डेवलप हो सकता है, इसके साथ डोमेस्टिक रिटेल मार्केट के साथ एक्सपोर्ट में भी आप एक्सप्लोर कर सकते हो, क्योंकि एक्सपोर्ट में इसकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ रही है। कोविड के बाद लोगों का इंडियन फूड या इंडियन आयुर्वेदिक प्रोडक्ट में ज्यादा इंटरेस्ट बढ़ रहा है, ज्यादा रुचि बढ़ रही है, तो डेफिनेटली आप इस Business में प्लान कर सकते हो। और ये पूरा जो, अ, पूरा प्रोसेस है, यानी ये पूरा वेजिटेबल डिहाइड्रेशन या jaggery powder का जो पूरा इंडस्ट्री है, ये डेफिनेटली आगे 10-15 साल में बहुत बढ़ेगा। तो भाई ऐसा है कि यही एक अच्छा समय है कि आप इमीडिएटली इस पे सवार हो जाओ, राइट। तो यदि इस घोड़े पे सवार हो जाओगे तो आगे जाकर ये Business बहुत अच्छी तरीके से बढ़ सकता है। आखिर में एक इंपॉर्टेंट सवाल आपको, अ, पूछने वाला हूं कि भाई आपको जैसे मैंने jaggery powder का ये जो इंफॉर्मेशन बताया, ये इस टाइप का इंफॉर्मेशन आपको पसंद है, आपको क्या लगता है किस तरह से आपको अलग-अलग Business के बारे में हमने इंफॉर्मेशन देना चाहिए। जैसे jaggery powder में दो अलग-अलग चीजें होती है भाई, बी टू बी Business अलग है, बी टू सी Business अलग है और डी टू सी Business अलग है। तो हमने हमारे ट्रेनिंग एंड सेशन में वो भी हमने कवर करके रखा है कि अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे किस तरह से प्रोडक्ट बेचा जाए, ऑनलाइन मार्केट में किस तरह से प्रोडक्ट बेचा जाए, अपना खुद का ब्रांड कैसे बनाया जाए, ये भी हम गाइडेंस करते हैं। तो आपको क्या लगता है, इस तरह से ही आपको गाइडेंस करना चाहिए या फिर कुछ अलग फॉर्मेट होना चाहिए? कृपया मुझे कमेंट करके बताइएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, यदि ये Business आपको नहीं पसंद आया तो कौन से Business में आपको रुचि है, ये मुझे कमेंट करके डेफिनेटली बताना। और jaggery powder Business करने में आप इंटरेस्टेड हो विद लो कॉस्ट इन्वेस्टमेंट, आप लेडीज हो, जेंट्स हो, साइड Business प्लान कर रहे हो या किसान हो, आप डेफिनेटली इस Business को कर सकते हो। और ये प्रश्न मुझे बहुत लोग पूछते हैं कि सर छोटा बताया बड़ा हो सकता है। सर छोटा हो सकता है तो बड़ा तो डेफिनेटली हो सकता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप छोटा कर लो, बड़ा कर लो, कुछ भी कर लो, पर बेचने का सबसे पहले ध्यान में रखो कि पहले सेल हो बाद में प्रोडक्शन हो, ये ध्यान में रखना। और इस वीडियो का कौन सा कंटेंट या कौन सा लाइन आपको ज्यादा पसंद आए ये मुझे कमेंट करके डेफिनेटली बताना। भाई वीडियो लाइक करना और अपने फ्रेंड को जो sugarcane बेल्ट में रहता हो उसे ये वीडियो शेयर करने के लिए जरूर बोलना। Thank you, thanks a lot.